नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit Yadav, आप देख रहे हैं The Tsunami का Chunavi Safar. मऊ के मधुबन विधानसभा में हम लोग मौजूद हैं और आदर्श नगर ये ग्राम पंचायत, यहाँ से हम लोग बात यहाँ से करेंगे क्योंकि गड्ढा मुक्त उत्तरप्रदेश की बात लगातार मुख्यमंत्री साहब हमारे करते हैं। तो लेकिन जौनपुर से मऊ तक मैं बाइक चला के आया और कैसे रास्ते थे वो दिखा दिखाने की तस्वीर मैं आपको दिखाऊंगा। अभी यहाँ पर यहाँ पे लोग परेशान हैं रास्ते की वजह से कि सड़क जो है वो नहीं बनी है और ये नगर पंचायत है। तो यहाँ के कुछ लोगों से जानेंगे, समझेंगे क्या स्थिति है, क्या किस क्या क्या परेशानियों का लोग सामना कर रहे हैं और क्योंकि छः महीने बाद चुनाव है, क्या चुनाव के परिणाम होंगे, किन मुद्दों पर चुनाव जीते जाएंगे, किन मुद्दों पर चुनाव लड़े जाएंगे और छः महीने बाद क्या परिणाम होगा, कौन होगा उत्तरप्रदेश का मुख्यमंत्री, यही जानने की और यही अनुमान लगाने की हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसकी बनेगी सरकार छः महीने बाद। तो जो दावे लगातार Yogi आदित्यनाथ कर रहे हैं, चाहे वो रोज़गार का हो, चाहे खुशहाल किसान का हो, चाहे वो सड़क का हो, कितनी उन दावों में सच्चाई है वो हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो बात करते हैं यहाँ के लोगों से। जी साहब, बताएं कि जो साढ़े चार साल का Yogi जी का कार्यकाल रहा, इससे खुश हैं ना खुश हैं?
नहीं, Yogi जी की बात तो अलग है।
हम्म,
मेरे कहने का मतलब हमारे जो नगर पंचायत के ये मादरी मदेशिया हैं ये हम लोग को रास्ता बनवा दें।
अच्छा,
बारिश हाँ बारिश से बहुत दिक्कत होती है।
चेयरमैन है। हाँ,
हाँ नहीं यहाँ आने जाने कोई रास्ता ना लाइट लाइट भी है तो ख़राब है वो।
अच्छा, तो मतलब सड़क पे लाइट नहीं है?
हाँ लाइट नहीं लाइट है जलती नहीं है जलती नहीं है।
हाँ, जलती नहीं है। तो और क्या समस्या आप का बता रहे थे अभी?
नाली की सुविधा नहीं है पानी की सुविधा नहीं है।
हम्म,
हाँ टे हाँ टैक्स भी आ रहा है।
तो कौन जिम्मेदार है फिर इसके लिए?
ज़िम्मेदारी है यहाँ के नगर पंचायत है।
नगर पंचायत जिम्मेदार है।
हाँ उन्हीं के अधीन आता है ये।
चलिए, हाँ
उन्हीं के अधीन आता है ये।
ठीक। तो और कुछ लोगों से बातें करेंगे क्योंकि क्या चीज़ें हैं, क्योंकि अभी पंचायती के चुनाव भी हुए थे, उनमें क्या परिणाम निकले और सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। क्योंकि गांव की सड़कें कुछ इस तरह, बाहर आप निकलें तो सड़कें फिर भी थोड़ी बहुत ठीक हैं, लेकिन गांव की सड़कें आप अगर देखेंगे तो बरसात के मौसम में चलने लायक है नहीं, क्योंकि अंदर की सड़कें जो गांव में बनी हुई हैं वो आप ज़रा एक बार घुमा के दिखा दो कि किस तरीके की सड़कें हैं, आप समझ नहीं पाएंगे कि ये सड़क भी है या फिर ऐसे ही रास्ता कोई बना हुआ है। ठीक है, तो ये ये हालत है। ये हम रास्ते पे अभी खड़े हैं, ये आने जाने का रास्ता जहाँ पे हम लोग अभी खड़े हैं, आप जो तस्वीरें देख रहे हैं, तो इस तरीके से गांव में सड़कें बनी हुई हैं। तो और कुछ लोगों से बातें करेंगे। जी साहब बताएं, आपका क्या नाम है?
अभिषेक यादव।
तो क्या लग रहा है इस बार?
जी क्या लग रहा है इस बार तो भाई समाजवादी सरकार बन रही है।
अच्छा,
बाकी अभी वो वो तो दूर है, हम लोग नगर पंचायत में हैं और चार साल से हैं, लेकिन हमको भी महसूस हो रहा है कि नगर पंचायत में हम कितना है और आपको भी हो रहा होगा।
हम्म। हम्म।
सिर्फ नाम के नगर पंचायत में है।
हम्म।
आपका कैमरा है, कैमरे से आप दिखा सकते हैं।
हम्म।
ये बिजली का पोल है, आगे भी काफ़ी पोल है, सिर्फ पोल है, इस पे तार नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म, अच्छा,
तार दे आप दिखा सकते हैं, जनता को दिखाइए कि तार हम लोग कैसे लेके आ रहे हैं।
हम्म।
यहाँ बारिश के मौसम में पानी आधा पैर मतलब लग जाता है।
अच्छा।
ना चेयरमैन साहब देखने आते हैं, ना सभासद जी देखने आते हैं।
तो चेयरमैन साहब के पास आप जाके शिकायत की ही नहीं?
कई बार शिकायत उनसे हुई है, कोई सुनवाई नहीं है।
हाँ।
वो वो कहते हैं डीएम के पास है, डीएम जी कहते हैं भाई चेयरमैन से वो है।
अच्छा। हम्म।
अब इन लोग का पता नहीं क्या है, वो कोई समझ नहीं रहा है।
तो ये काम कब से अटका हुआ है फिर?
ये काम तो काफ़ी चार साल से अटका हुआ है, जो कि नगर पंचायत के उनके घर के जस्ट पीछे हैं हम लोग।
चार साल से काम। हम्म।
बाकी मधुबन के नगर पंचायत के चारों तरफ का काम हो गया, उनको पता नहीं इस जगह से क्या दिक्कत है, वो चाहते नहीं हैं या फिर उनको अपना कुछ पर्सनल दिक्कत है उनको।
अच्छा। हम्म।
उनको कहना चाहिए जनता से। हम लोग उनके पास एक बार नहीं दस बार गए हैं। हाउस टैक्स सबसे पहले हम लोग के पास आते हैं, सबसे पहले हाउस टैक्स लेने की वसूली हमारे पास होती है।
अच्छा। हम्म।
किस बात का हम हाउस टैक्स दें? ना ही यहाँ पे डेली झाड़ू लगती है, सफाई कर्मी वाले कभी नहीं आते हैं, ना ही डस्टबिन सही तरीके से घर के सामने है।
हम्म। हम्म।
एक डस्टबिन है, सत्तर घर है, एक डस्टबिन है।
हम्म।
और भी यहाँ पे देखिए, ये बिजली के मतलब वो क्या बोलते हैं, बल्ब है, एक है, सत्तर घर में एक बिजली का बल्ब है, वो भी हफ्ते में एक दिन जलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो भी लगता है चेयरमैन साहब के आदेश से जलता है, वहाँ से बोलते हैं जलने के लिए तो ये जलता है।
अच्छा, जलता नहीं है। अच्छा।
नहीं खराब हो गया वो।
हम वो ख़राब हो गया, सम टाइम जलता है, कभी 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 जलता है, वो भी पता नहीं किस तरीके से लगाए हैं।
कभी कभी जलता है।
तो भाई दिक्कत है, काफ़ी दिक्कत है।
चलिए, तो दिक्कत आप सुन रहे हैं, दिक्कतों का सामना यहाँ लोग कर रहे हैं क्योंकि रास्ते जो हैं वो ख़राब हैं। तो तो रा, रास्ते ख़राब हैं, रास्ते आप देखें क्योंकि मैं लगातार तस्वीरें दिखा रहा हूँ। बारिश अगर थोड़ी देर हो जाए तो बारिश में यहाँ के जो हैं रास्ते किस तरीके से होंगे वो आप देख रहे हैं, क्योंकि बरसात हो जाए और रात में आप यहाँ से निकल नहीं सकते क्योंकि ये जो लाइट, इकलौती लाइट यहाँ पे लगी हुई है कॉर्नर पे, ये जलती नहीं है। तो ये हालात हैं यहाँ पर। अगर रात के अंधेरे में आप यहाँ पे आएंगे, अगर बाइक है तो हेडलाइट जल रही होगी, साइकिल वाला होगा तो बड़ी दिक्कत का सामना उसको करना पड़ेगा। तो ये सारी समस्याएं हैं यहाँ पर। जब हम उत्तरप्रदेश में निकलते हैं तो ये सारी समस्याएं आप हर क्षेत्र में देखने को मिलती हैं, आज से नहीं हमेशा से देखने को मिलती हैं। तो किन मुद्दों पर चुनाव लड़े जाएंगे? जो बात, जो दावे सरकार कर रही है Vikas की, सौ स्मार्ट सिटी की बात करते हैं। दिल्ली में हमने बड़े बड़े होर्डिंग्स देखे कि उत्तरप्रदेश को प्रथम पुरस्कार मिला स्मार्ट स्मार्ट सिटीज़ में, उत्तरप्रदेश स्मार्ट सिटीज़ में प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये स्मार्ट सिटी का हालत ये है, स्मार्ट स्टेट का, स्मार्ट प्रदेश का हालत हालात ये इस तरीके से हैं। सड़कें जो हैं, सड़कों की हालत ख़राब है, लाइट है नहीं। किसी भी सड़क पे आप चाहे राजमार्ग पे चले जाएं, स्टेट हाईवे पे चले जाएं, चाहे गांव की सड़कों पे चले जाएं, हाईवेज़ पे लाइट नहीं है, हाईवेज़ तक पे लाइट नहीं है। गांव की सड़कें सड़कों की तो आप बात छोड़ दें, हाईवेज़ पे भी लाइट नहीं लगी हुई है। ये हालत है उत्तरप्रदेश की स्मार्ट सिटीज़ की और स्मार्ट प्रदेश की। तो क्या हकीकत उत्तरप्रदेश की है? जो दावे होर्डिंग्स और बैनर में किए जा रहे हैं, उन दावों में कितनी सच्चाई है, लगातार उसकी तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। किसी दिन हाईवे पे खड़े होकर भी वो तस्वीर हम रात में दिखाएंगे कि कितना अंधेरा हाईवे पे रहता है, क्योंकि लाइट का प्रबंध हाईवेज़ पे भी नहीं है, अंदर की गांव की सड़कों की तो आप बात छोड़ दें।
तो जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Tsunami आगे की तस्वीर देखने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और कुछ थोड़ा बहुत शेयर करें, वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, थोड़ा हौसला हमारा भी बढ़ेगा, हम लोगों को भी अच्छा लगेगा, थोड़ी बहुत मेहनत जायज़ रहेगी। तो शेयर करें, मिलेंगे आपसे किसी और वीडियो में। तो जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Tsunami. तब तक के नमस्कार, खुश रहें, स्वस्थ रहें।